नमस्कार दोस्तों मैं गोपाल लालमीना आप सभी का हमारी यूटूब चैनल साइवर स्टीडी में हाल दिक स्वागत करता हूं डेल लेर्नर्स आज की इस टुटोरियल में Microsoft PowerPoint presentation के टोप 25 most important objective type questions देखने वाले हैं यह हमारा second part है इससे पहले मैंने आपको PowerPoint presentation के 25 most important objective questions का एक वीडियो पहले ही उपर लुट करवा दिया है आप आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं जिससे आपको इस टोपिक के सभी 25 प्लस 25 कुल 50 questions क्लियर हो जाए अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लोड बेल आइक अनकी बटन को प्रेस कर लें जिससे मेरे आने वाले वीडियो का लिं मैनी स्कूरीन जहां हम देखने वाले हमारे आद की टुप 25 एमशिक्या है हमारा आद का पहला क्यूशन है एपलाइ डजाइन टेमेलें से क्या होता है तो अगर आप अपने के का यूज करता है तो यहां पर यूज हो जाता है बीना कटेंट को चेंज किये हमारे सिर्ध के लूब सेंज करना चाहिए पहले से बनी चाहिए जिसे पावर कोई अगर पहले से कुई स्टाइल से बने हो हैं अगर आप उनको प्रजेंटेशन में यूज करना चाहते हो तो तो यह कहां कहां अप्लाई किया सकता है क्या सभी स्लाइट प्लाई किया सकता है यह एक करने पर यूजस करते हो यह फिर सभी स्लाइट पर यूज कर सकते हो यह लिगी अगला कुशन है इन में से कौन से कि आप स्बडिंग चेक करने के Practice करेंगे अगर आप लेतं कि शोत्रक करने के तो आप यूज करेंगे लेकिन अगर आप इस क्वेशन को इस्टार्ट करने के लिए यूज करते हैं अगर आप इस्टार्ट करना यह विज आप लाग्ट चेप्टर में अच्छे से संद्धा था परिंटरेशन वियू मिलता है विद्धरेशन वियू में कुछ पांच तरखे के वियू देखे थे जिसे कि नॉर्मल वियू पेज नौट वियू रीडिंग व्यू आफ्लाइं व्यू पर आम अच्छे से डिसकुस किया आप सब्सक्राइब की यह किसी पिच्छर platt प्रपाइब कर सकते हैं वहां पिचर सब्सक्राइब कर सकते ने तक दूंट कर सकते हो तो यह ढमें सब्सक्राइब करके लिए से औप्सन हो सकते हैं एक जो स्लाइड होती है उनने टाइटल भी हो सकता है इसके अलाव ग्राफ भी हो सकता है अब्जक्ट से भी हो सकते हैं क्लीप विजुल सो सकते हैं यहां पर सब्सक्राइब आद क्या होता है अच्छे से किसी भी परमानेंट चीज में कोई कोई टेक्स हैं उन्हें ममें टेना उनकी हिलाना अइक जगह से दूसरी जगह तक उसकी पोजिशन चेंजगाना यह क्या होता है एनिमेशन भी एप्शन से हो जागा इस तरह चित्रों को गती देना या मोशन लगाना यहां पर इसका सही आंसर हो जाएगा बी ओप्शन सिस्ट्रों को गती देना कि क्या है जिसाट कि प्रिविश किशन में प्रडा था स्टार्ट करने के लिए हम यूज गते हैं आफ पाइस और क्रहा कौन सा ओर इंदजन वहता है तो बाइडी फोल्ट यहां पे लेंडिस के होता है हमने देखा है परिंट सेटिंग में जाके दो तरीके के वहां पर चंहिंद से के और एक पोर्ट जो दॉक्यमेंट फाइल होती है उनमें बाइडीक टाइप का लेंदिसकेप यहां वाहन वाहन रग के एग्जिट और एंटर के लिए वहाँ कोंसे यूज़ देने ही तो SM użyira यूज़ करेंगे मातोर हैँ तॉ जोड़ सकते हैं सभी फॉर्मेट श्राइब पर इंच्राइब सिलाइब है वहाँ पर एक्सेप्टेबल है आप पावरपोइंट की फाइल के अंदर वेव जेपीजी एंपीजी किसी भी तरिके का फाइल फॉर्मेट वहाँ पर एड़ कर सकते हो यहां पर दियोप्सम से अंतर हो जागा यह सब्सक्राइब कि अगला किशेंह 3 जब आप परनशन को ओपन करते हैं तब में सा टेब नहीं देखता तो फ्रेंड किशन को स्टीक से समझाब लीजिए कौंसा नहीं देखता रेप कौन सा त्याप नहीं दिकता तो इसका सही आंसर हो जाएगा नोर्ट नोर्टक वाहां पर लीफॉय नहीं कुछ लिए ओडमें कौन सा सेक्षिन मौजूद नहीं होता तो फ्रेंट जो एनिमेसंस जो होता है वह एनिमेसंस मीनू बार में मिलने वाले एक फीचर है ठीक है जब कि टाइटर और चार्ट यह स्लाइट ले आउट में मिलने वाले फीचर है तो यहां पर सही आंसर हो जाए अलग लग डिजियन्स देने हैं अलग लग मॉसन लगाने हैं तो हम यहां पर एनिमेशन इसकीं का यूज करेंगे तो यह सबी अंशर हो जाएगा एनिमेशन इसकींगे अगला क्यूशन नदों सिow t910 कि ओप्रियूग किया जाता है तो सो करने के लिए किस ऑप्षिंग करते हैं साइसडास से हमचे से अब एक कर सकते अब आलबम क्रेट कर सकते तो तå आप्द नills क्यािका अगर अब अभी तक आने हमारे previous chapters नहीं देख्या है ताप उन वीडियो को देख लें वह इसी YouTube चैनल की प्लेश्ट में उपलग है इसका सही अंसर हो जाएगा रियर्स टाइमिंग इन में से किसमें हम पहले से बने हुए प्रेजंटेशन को उपन कर सकते हैं तो यहां पर कुछ सोट कड़की दी गई है चार सोट कड़की यहां पर दी गई है से मारे कंटेंट को लेफ्ट अलाइनमेंट करवाते हैं तो यहां पर हमारे से अंसर हो जाए कंट्रोल प्लस ओ जो कि हमारे पुरानी प्रजंटेशन को उपन करने के लिए यूज होता है तो अगला क्यूशन है 19 पावर पॉइंट में हर स्लाइड में एक जैसी फॉर्मेट स्लाइड पर अप्लाई होती जाएगी तो यहां पर स्लाइड चो को कैसे रोका जा सकता है प्रेश्ट वीडियो में में इस टॉपिक भी डिसकस किया था अगर आप स्लाइड सो इस्टार्ट करना है हम यूज करेंगे एक फाइप फाइफ फंक्शन की का लेकिन अगर आप लेट टॉपिंट बीच में एक्जिट करना है तो हम यूज करता है इसके बटन का है हमारे की बोर्ड में लेफ्ट टॉप में यूज रोतन है जो कि फ्रेंट में लेफ्ट चान में कौने में अपलब्द हैं वहां पर आप इसके बटन को प्रेश करके आपकिन स्लाइड चो और हम में एक्सल की बात कररे हुए लगा है तो हम वर्ट प्रेशन कर रहे होते हो तो हम पर हम बेंसको डोक्यमें जबकि अपर मिन्ट के ंंदर इसको क्याbn करता है एक्षन चेलन अपर को परसमेंे चार्ट को बोत और जो करना है मैं तो है तो कर दोब इसे इंसर्ट करवा सकते हो तो आप इंसर्ट टूल में जाए और वहां से चार्ट इंसर्ट करवा सकते हैं तो सी अप्सन से आंसर हो जाएगा अगला कुछन हमारा 23 पावर कोई किने में सब्साइड में और उसको करना है तो आप किस टूल का यूज करेंगे ताप फॉर्मेट में जाए और वहां से रप्लेशन के क्लिक कर गया हम अमारे फांट रिप्लेश करवा सकते हैं यहां पर से आंसर हो जाएगा सेकेंड लाश्ट क्यूशन है इन्हें से किस व्यू में हम सभी स्राइड को एक साथ देख सकते हैं तो फ्रेंड्स एक साथ अगर आप वो सभी स्राइड को देखना है तो हमें यूज कर सकते हैं तो यह उप्सन यहां पर सही आंसर हो जाएगा अगरा क्यूशन है 25 एमेस पावर पॉइंट में स्राइड डीजैन का ओप्सन किस टूलवार में होता है तो इसका सही आंसर है फॉर्मेटिंग टूलवार में यह थे हमारे 25 इंपोर्टेंट क्यूशन यह पहले भी पूचे जाने पूरी बुन जाएज से इसके अलाव में आपको दो कुष्ण से यह पर प्रोइड कर रहा हूं दे रहा हूं आप उत्तर कमेंट बुक्स में लिखकर दें किशन फर्स्ट है में प्रजंटेशन व्यू का ओप्सन किश में में होता है आपको यह बताना है कि ज में दुबार में उखलत होता है तो आपको इसका भी आंसर कमेंट बोक्स में कमेंट करके बताना है मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास सभी पेचानवालों को भास इसको से करें जिससे वह भी इस वीडियो को देखें और इसका लाब ले सकें अब मिलें निस्ट वीडियो में सब तक के लिए आप वपीस्राइब उक्कोंसी आप बांटे रह likely वार के डिट्लिक रहां से बहुत बहुत हैं दन्यवाद हैं थैंक यू सो मुछ